आज ना हम ढोकला बनाने वाले हैं। वैसे तो ढोकला की गिनती एक हेल्दी स्नैक्स में होती है, लेकिन इसे और ज़्यादा हेल्दी बनाने के लिए हमने यहाँ पे चार तरह की दाल इस्तेमाल की है। ये mix dal dhokla बनाने में हमने कोई भी बेकिंग Soda या fruit salt का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया है। फिर भी ये देखिए soft and spongy बन के रेडी होते हैं। टी टाइम स्नैक्स या टिफ़िन के लिए ना ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। तो चलिए आज की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
मिक्स दाल का ढोकला बनाने के लिए मैंने यहाँ पे उड़द दाल, तुअर दाल, चना दाल और मसूर की दाल, चारों प्रकार की दाल मैंने वन फोर्थ कप की क्वांटिटी में ली है। साथ में हमने एक कप चावल लिया है। ये खिचड़ी वाला जो चावल आता है ना, वही है। हाफ अ टेबल स्पून से थोड़ा कम हमने मेथी दाना लिया है।
सभी दाल और चावल को हम एक बड़े से बर्तन में ले लेंगे। इसे हमें अच्छे से धोने के बाद पाँच से छः घंटे तक भिगो के रखना है। मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को पहले से भिगो के रखा है। अप्रोक्सीमेटली मैंने इसे छः से सात घंटे तक भिगो के रखा है और ये अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। मेथी दाना मैंने अलग से भिगो के रखा है ताकि ग्राइंड करते समय हम इसका पानी यूज़ कर सकें। अब इन सारी चीज़ों को हम एक ग्राइंडिंग जार में लेके इसका एक बिल्कुल फाइन सा पेस्ट बना के रेडी कर लेंगे। मैंने इसे दो बार में पीसा है क्योंकि बैटर थोड़ा ज़्यादा था और ग्राइंडिंग जार में ही थोड़ा सा पानी डाल के हम इसमें पानी मिला देंगे। यहाँ पे मैंने इसे ग्राइंड करते समय एक कप जितना पानी का इस्तेमाल किया था और इसके बाद भी मैंने इसमें एक कप जितना पानी डाला है, मतलब टोटल मैंने दो कप जितना पानी मिलाया है इसमें। बैटर को हमें इसी तरह हाथों से चलाते हुए पाँच से सात मिनट तक घुमाना है। ये स्टेप करने से बैटर का फर्मेंटेशन का प्रोसेस अच्छा होता है और आपको ढोकला बनाते समय बेकिंग Soda या fruit salt की ज़रूरत नहीं पड़ेगी।
ढोकला का बैटर हमारा रेडी है। इसे हमें फर्मेंटेशन के लिए आठ से दस घंटे तक रखना है। मैं इसे ओवरनाइट रख दूंगी। बैटर को हमें कहीं भी गर्म जगह पे रखना है। तो अभी सर्दियों का मौसम चल रहा है, इसीलिए मैंने माइक्रोवेव को बस पाँच मिनट के लिए प्रीहीट कर दिया है और बैटर को उसी में रख दिया है। ये दिक्कत ना सिर्फ सर्दियों में आती है, अदरवाइज़ आप इसे बाहर भी रख सकते हैं। अगर आप माइक्रोवेव में नहीं रखना चाहते तो बैटर को किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल के चावल या आटे के डिब्बे में रख दीजिए, बट मेक श्योर कि आपका बैटर का कंटेनर जो है वो थोड़ा साइज़ में बड़ा होना चाहिए। हमने ओवरनाइट इसे रखा था और हमारा बैटर बहुत ही अच्छे से फर्मेंट हो गया है। एयर बबल आप बैटर में अच्छे से देख सकते हैं। बैटर बहुत ही अच्छा फ्लफी और लाइट वेट हो गया है। ढोकला को फ्लेवरफुल बनाने के लिए एक टेबलस्पून लहसुन और मिर्ची बारीक कुटी हुई, नमक स्वाद अनुसार।
और थोड़ी सी शक्कर उस खटास को बैलेंस करने के लिए जो बैटर को नेचुरली फर्मेंट करने से आती है। अब यहाँ पे हमें थोड़ी सी मेहनत करनी है। बैटर को हमें कंटिन्यू एक ही डायरेक्शन में पाँच से सात मिनट के लिए घुमा लेना है। अगर आपको बैटर थोड़ा सा गाढ़ा लगता है तो आप इसमें पानी मिला सकते हैं। और इसी तरह हमें बिना बेकिंग सोडा या fruit salt के एक पौरिंग कंसिस्टेंसी का फ्लफी बैटर बना के रेडी कर लेना है। स्टीमर में हम दो ग्लास जितना पानी ले लेंगे। स्टीमर की जगह आप कढ़ाई का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और प्लेट को ग्रीस कर लेंगे तेल से ताकि ढोकला चिपके ना और आसानी से निकल जाए।
बैटर को हम प्लेट में इवनली फैला देंगे। ढोकला कितना पतला या मोटा बनाना है, ये कम्प्लीटली हमारे ऊपर डिपेंड करता है। बैटर को प्लेट में अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। यहाँ पे स्टीमर में पानी गर्म हो गया है। अब दोनों प्लेट को हम स्टीमर में रख देंगे और ढक्कन लगा के हाई टू मीडियम फ्लेम पे 12 से 15 मिनट तक पकने देंगे।
ढोकला तो हमारा बन ही रहा है, तब तक हम एक बेसिक सी चटनी बना लेंगे। अदरक, लहसुन, मिर्ची, धनिया, कोकोनट और रोस्टेड पीनट। इसके साथ हम डाल देंगे चने का दलिया और स्वाद अनुसार नमक। थोड़ा सा पानी डाल के ग्राइंड कर लेंगे और हमारी चटनी रेडी है। पंद्रह मिनट हो गए हैं और यहाँ पे हमारी ढोकला भी रेडी है, तो इसे हम निकाल के साइड पे रख देंगे।
ढोकला हमारे बन के रेडी है। यहाँ पे हम एक तड़का बना के रेडी कर लेंगे। एक पैन में तेल गरम करके राई, सफ़ेद तिल, हरी मिर्च, करी पत्ता ये सब डाल देंगे और तुरंत इसे ढोकला के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। अपने मनपसंद शेप में कट करेंगे और गर्मा-गर्म सर्व करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए इसे हम सर्व करते हैं। ये ढोकला की सबसे अच्छी बात है, ये बिना बेकिंग सोडा या इनो के ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनता है। ऊपर से थोड़ा सा धनिया डाल दीजिए और चटनी के साथ एंजॉय कीजिए।
तो लीजिए तैयार है हमारे मिक्स दाल के white dhokla, जो सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप हमारी रेसिपी ट्राई ज़रूर कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में रिव्यू देना बिल्कुल मत भूलिएगा। सबसे पहले मैं उन्हें थैंक यू कहना चाहूँगी जिन्होंने ना हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है। कोई भी सजेशन हो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि हम जब भी कोई नई रेसिपी डालें आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। Thank you for watching and keep sharing.